तो तीर्थ यात्रा करने गए हैं, कि दू आपका इस आश्रम में स्वागत हैं। उस कन्या को देखकर महाराज दुश्यंत ने पूछा बालिके आप कौन हैं। बालिका ने कहा मेरा नाम शकुंतला है और मैं कन्वरीशी की पुत्री हूँ। उस कन्या की बाद सुनकर महाराज दुश्यंत आश्चर्य चकित होकर बोले, महारीशी तो आजन्म ब्रह्मचारी हैं, फिर आप उनकी पुत्री कैसे हुई। उनके इस प्रश्ण के उत्तर में शकुंतला ने कहा, वास्तव में मेरे माता पिता मेनका और विश्वामित्र हैं, मेरी माता ने मेरे जन्म होते ही मुझे वन में छोड़ दिया था। जहां पर शकुंतला नामक पक्षी ने मेरी रक्षा की, इसलिए मेरा नाम शकुंतला पड़ा, इसके बाद कण्मरीशी की द्रिश्टे मुझे पर पड़ी और वे मुझे अपने आश्रम में ले आए, उन्होंने ही मेरा भरन पोशन किया, जन्म देने वाला, पोशन करने व यकन्या हो, तुम्हारे सौंतरे को देख कर, मैं अपना रिदय तुम्हें अर्पित कर चुका हूँ, यदि तुम्हें किसी प्रकार की आपती नहों, तो मैं तुमसे विवाह करना चाहता हूँ, शकुंतला भी महराज दुश्यंत पर मुहित हो चुकी थी, अतह उसने अपन शकुंतला से बोले, प्रियत में मुझे अब अपना राज्यकार्य देखने के लिए हस्तिनापूर प्रस्थान करना होगा, महराज कनव के तीर थ्यात्रा से लॉट आने पर मैं तुम्हें यहां से विदा कराकर अपने राजभवन में ले जाऊंगा, इतना कहकर महराज ने शकुंतला को अपनी प्रेम के प्रतीक के रूप में अपनी स्वर्ण मुद्रा दे दी और हस्तिनापूर चले गए, एक दिन उसके आश्रम में दुर्वासा रीशी पधारे, महराज दुश्यंत के विरह में लीन होने के कारण शकुंतला को उनके आगमन का ज्यान ही नहीं ह और उसने दुर्वासा रीशी का यतोचित स्वागत सत्कार नहीं किया। दुर्वासा रीशी ने इसे अपना अपमान समझा और क्रोधित होकर बोले, बाले के मैं तुझे श्राब देता हूं कि जिस किसी के ध्यान में लीन होकर तुने मेरा निरादर किया है, वह तुझे भूल जाएगा। तीर्थ यात्रा से लोटे, तब शकुंतला ने उन्हें महाराजा दुशंत के साथ अपने कंधर्व विवाह के विशय में बताया। इस पर महरीशी कन्व ने कहा, पुत्री विवाहित कन्या का पिता के गर रहना उचित नहीं है, अब तेरे पती का घर ही तेरा घर है। इतना कहकर महरीशी ने शकुंतला को अपने शिश्यों के साथ हस्तिनापुर भिजवा दिया। मार्ग में एक सरोवर में आचमन करते हुए महराज दुशयंत द्वारा दी गई शकुंतला की अंगुठी जो प्रेम चिन्ह थी सरोवर में गिर गई। उस अंगुठी को एक मचली निखल गई। महराज दुशयंत के पास पहुँचकर कण्व रिशी के शिश्यों ने शकुंतला को उनके सामने खड़ी करके कहा, महराज शकुंतला आपकी पत्नी है, आप इसे स्विकार करें। महराज तो दुर्वासा रिशी के श्राप के कारण शकुंतला को विस्मित कर चुके थे, अतह उन्होंने शकुंतला को स्विकार नहीं किया और उस पर कुल्टा होने का लांचन लगाने लगे। शकुंतला का अपमान होते ही, आकाश में बिजली जोरों से कड़क उठी और सबके सामने उसकी माता मेनका उसे उठा कर ले गई। शकुंतला का स्मरण हो आया, और वे अपनी कृत्य पर पश्चाताप करने लगे। महाराज ने शकुंतला को बहुत ढूंडवाया, किन्तु उसका पता नहीं चल सका। कुछ दिनों बाद देवराज इंद्र का निमंदरन पाकर, देवासोर संग्राम में उसकी सहायता करने के लिए महाराज दुश्यंत इंद्र की नगरी अमरावती गए। संग्राम में विजय प्राप्त करने के पच्चात, जब वे आकाश मार्ग से हस्तिनापुर लोट रहे थे, तो उन्हें कश्य प्रिशी का आश्रम द्रिष्टिगत हुआ, उनके दर्शनों के लिए वे वहां रुप गए। आश्रम में एक सुंदर बालक भयंकर सिंग के साथ खेल रहा था, मेनका ने शकुंतला को कश्य प्रिशी के पास लाकर छोड़ा था, तथा वह बालक शकुंतला का ही पुत्र था, उस बालक को देखकर महाराज के रिदय में प्रेम की भावना उमर पड़ी, वे उसे गोद म में बंधा काला डोरा सांप बनकर आपको डस लेगा, यह सुनकर भी दुशयंत स्वयम को न रोग सके और बालक को अपनी गोद में उठा लिया, अब सकी ने आश्चरे से देखा कि बालक की भुजा में बंधा काला गंडा प्रित्वी पर गिर गया है, सकी को ग्याद था कि बालक को जब कभी भी उसका पिता अपनी गोद मिलेगा, तो वह काला डोरा प्रित्वी पर गिर जाएगा, सकीनी प्रसन्न होकर समस्त वृतांत शकुंतला को सुनाया, शकुंतला महाराज दुशयंत के पास आई, महाराज ने शकुंतला को पहचान लिया, उन्होंने अपन शकुंतला का यह पुत्र भरत के नाम से प्रसिद्ध हुआ, बाद में भरत, महाप्रतापी समराच बने और उन्ही के नाम पर हमारे देश का नाम भारतवर्ष हुआ झालो का यह पुत्र भरत राई, बाद में से कि ऊकुंतला को पुत्र भरत, मैं से सकनी झüुआ का तरू भरत बहल का यहाँ झाल MA का ईन्हीं सम्तला कि वे बंवाले के एंपनी में प्रत भरतो, बवाले के प्रतजर अThen कि थेगको diaOR 7ck हेएदğı